हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel the next level पे। दोस्तों, आज हम बकरी की नस्लों में से ब्लैक बंगाल इस नस्ल के बारे में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मांस के लिए पाले जाने वाली ये नस्ल यानी कि ब्लैक बंगाल मुख्यतः पश्चिम बंगाल की नस्ल है। पश्चिम बंगाल के अलावा ये नस्ल उसके आसपास के राज्यों जैसे कि बिहार, उड़ीसा, असम, इन राज्यों में भी पाई जाती है। यह नस्ल एक छोटी कदकाठी वाली नस्ल है, यानी कि ये इस नस्ल की हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती, ये एक छोटी कदकाठी वाली नस्ल है। इस नस्ल का रंग काला तथा सफ़ेद होता है। इसका चेहरा भी छोटा होता है तथा इसके मुंह सीधे होते हैं। इस नस्ल के कान कान भी छोटे होते हैं और बाहर की तरफ खुले हुए होते हैं। इस नस्ल में नर और मादा दोनों में सींग देखने को मिलते हैं और इनके सींग होते हैं वो बहुत ही बड़े नहीं होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं और बिल्कुल ऐसे ठूंठ के समान होते हैं। दोस्तों, इस नस्ल में कई सारी विशेषताएं देखने को मिलती है, जैसे कि ये नस्ल बहुत ही जल्दी प्रजननक्षम अवस्था में आ जाती है, यानी कि बहुत ही जल्द बच्चे देने के लायक हो जाती है। इतना ही नहीं, इस नस्ल में कई बच्चे देने की क्षमता है और बहुत ही बार बार बच्चे देती है। और सीधी सी बात है कि जब ये बार बार बच्चे देती है तो इसमें दो ब्यातों का अंतर भी कम पाया जाता है। इसके अलावा इस नस्ल में जुड़वा बच्चे देने का प्रमाण भी अच्छा खासा देखने को मिलता है। जुड़वा बच्चे देने का प्रमाण करीब पचास परसेंट तक देखने देखने को मिलता है। ये नस्ल तीन बच्चे भी देती है और तीन बच्चे देने का प्रमाण करीब पाँच परसेंट तक देखने को मिलता है। परंतु इस नस्ल में दूध का प्रमाण अन्य नस्लों की तुलना में बहुत ही कम देखने को मिलता है और इसी कारण जब ये तीन बच्चे देती है तो बच्चों का खास ध्यान ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये इस नस्ल में ज़्यादा दूध नहीं होता है। इसी वजह से बच्चों में मृत्यु का भय बना रहता है। इसलिए ये जब तीन बच्चे या दो बच्चे दे, ख़ासतौर पर तीन बच्चे दे, तो बाहर से दूध की व्यवस्था करनी पड़ती है।
अगली बात कि जहाँ भी इस नस्ल की बात चलती है वहाँ पे इस नस्ल की मटन की टेस्ट की बात ज़रूर आती है, क्योंकि इस नस्ल का मटन बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इतना ही नहीं, इस नस्ल की जो चमड़े होते हैं वो भी काफ़ी उत्तम और उत्कृष्ट और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के होते हैं। यानी कि ये नस्ल मटन के साथ साथ चमड़े के लिए भी बहुत ही प्रसिद्ध है। इस नस्ल में वयस्क नर का वजन करीब तीस से पैंतीस किलो तक देखने को मिलता है। वहीं इस नस्ल में वयस्क मादा का वजन पच्चीस से तीस किलो तक देखने को मिलता है। दोस्तों, आजकल बड़ी नस्लों की तुलना में छोटी नस्लों की उपेक्षा की जाती है। जल्दी से इसे कोई पसंद नहीं करता और इसकी कोई पालन नहीं करना चाहता, परंतु मैं ये कहूँगा कि ये नस्ल बहुत ही अच्छी नस्ल है। जो हमें चाहिए वो सारी चीज़ें इसमें है, जैसे कि मांस की क्वालिटी, मटन का जो टेस्ट है वो बहुत ही स्वादिष्ट है, साथ ही इसके चमड़े की क्वालिटी बहुत ही उत्तम प्रकार की है। तो मुझे लगता है कि इसके जो स्थानीय लोग हैं इस नस्ल को बढ़ावा दें, इस नस्ल का पालन करें। तो ये था दोस्तों ब्लैक बंगाल नस्ल के बारे में। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो और ये वीडियो आपके लिए एक उपयोगी वीडियो साबित हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।